फतेहबाद शहर में ठगों का गिरो सक्रिय हो चुका है और भोले भाले लोगों को चूना लगाने के लिए नए ने तरीके भी इजाद करने लगे है ठगी का ऐसा ही एक मामला फतेहबाद के रतिया से सामने आया है बता दे कि यहाँ पर ठगों ने एक व्यक्ति को असली सोने की चमक दिखा कर नकली सोना बेच डाला पीरित व्यक्ति को यह भी बताया गया था कि यह सोना खुदाई के दोरान निकला हुआ है सुरेंदर ठगों के जाल में फज गया और दस अजार रुपे उन ठगों को थमा दिये हलंकि सुरेंदर को जैसे ही अपने साथ हुई ठगी का एहसास हुआ उसने तुरंट पुलिस को मामले की सूचना दी पुलिस ने इस मामले पर कारवाई करते हुए छे आरोपियों को गिरफतार कर लिया फिलहाल पुलिस आरोपियों से यह जानने का प्रयास कर रही है कि उन करां से मुलाकात हुई थी और से फोन पर बाते होने लगी सौन पर कहता है कि मेरे चार-पांच दोस्तों है और उनको खुदई के नदर जो हाना सोना बिलै और जिसके अंदर दो किलो सोना पेचना है और तो हम जो है आपको जो है तो यह कल की बात है चार-पांज बज़े करीब जो ना एक यह आर लेकर आए थे और इसको आर दिखाए यह पाँ है इसके अंदर जो ना आर लेकर आई है जगदीश है जलोपुरगा राहूल है कुल्दीप है सुरद प्रकास राजकुमार है जगाराम है यह गाड़ी के और दस जार उपे जिए ना अभी दे दे फिर यह और बाकी जो ना यह कहने लगा जिमास ना बेच कर दो एर इसमें चैक करवाय तो वह सोना जो ना अब नकली नकली निकला जिस और इसने दरकास दी और इन जो ना च्छै आदमीयों को कल ली गर्पतार कर लिया गया और ज पूस्ताज के अंदर सारी बाते जो ना तो कांसे लाते हैं यह वह पता लगेगा वहां सब भी जाएंगे हम जहां से सोना लेकर आई है वह उन से भी पूस्ताज कर दर्श की गई है और इनको जो है ना कल ही करतार के लिए गया पैचान तो जगदीश एक राहुल कुल एक रतिया का है एक रत्ता खड़ा का है एक कमलगड़ का है एक हमजापुर का है एक जलोपुर का है ऐसी खबरों को दिखा कर प्रधम तहलका का मकसल समाज में जाग रुकता लाना है ठगों की नजर आपके मेहनत की कमाई पर होती है दूर के सुहाने सपने दिखा कर आपक पास पच्ताने के अलावा कोई और रास्ता नहीं रह जाता इसलिए सावधान रहें और सतर्क रहें प्रथम तहलका के लिए फतेहबाद से सुनील कुमार की रिपोर्ट